नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Acchi Tips में बहुत बहुत स्वागत है। सोते समय अपने पास नहीं रखें ये चीज़ें, कौन सी चीज़ें आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों वीडियो को आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन आता है ना, उस पर भी क्लिक कर लेना ताकि नए नए वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। रात में अच्छी नींद से जहां एक तरफ शारीरिक थकान मिटती है, वहीं दूसरी तरफ मानसिक शांति भी मिलती है। Vastu Shastra के अनुसार कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई है जिन्हें रात को सोते समय अपने सर के पास नहीं रखना चाहिए। इन वस्तुओं को सिरहाने पर रखने से नकारात्मकता हावी होती है। हम आपको बताते हैं ऐसी वस्तुओं के बारे में। नंबर एक, सोते समय कभी भी पानी के पात्र को अपने सिर की तरफ रखकर न सोएं, इससे चंद्रमा प्रभावित होता है और मनोरोग उत्पन्न होता है। नंबर दो, सोने से पहले जूते चप्पल कभी भी बिस्तर के नीचे या सिरहाने की तरफ रखकर न सोएं, इससे नकारात्मक ऊर्जा आती है। नंबर तीन, मोबाइल, लैपटॉप आदि अपने बिस्तर पर रखकर न सोएं, ये चीज़ें राहु से संबंधित होती है, इससे राहु दोष उत्पन्न होता है। नंबर चार, किसी प्रकार का कोई तेल अपने पास रखकर नहीं सोना चाहिए, इससे जीवन में विभिन्न प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। नंबर पाँच, सोते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बिस्तर के ठीक सामने कोई आईना न लगा हो। इस दोष के कारण रोग उत्पन्न होते हैं और पति पत्नी के बीच में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं। नंबर छः, रात को सोते समय पर्स सिर के पास रखकर नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को हमेशा पैसों से संबंधित चिंता सताती रहती है। तो दोस्तों Vastu Shastra के अनुसार ये थी वो कुछ चीज़ें जिन्हें अपने सिर के पास रखकर नहीं सोना चाहिए, नहीं तो धन की कमी हो सकती है। आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन आता है उस पर भी क्लिक कर लें नए नए वीडियो सबसे पहले देखते रहने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।